पुद्धिंदिंग पिटा, बुद्धिंदिंग होगी क्या? होगी है ना बुद्धिंदिंग तो, पर भू पहुचाड़ा, इसलिए बुद्धिंग लगती कम हैं ना? कोई बाती है? Hello students, कैसे हैं आप सभी? वीडियो आप पढ़ेंगे मैंने आपको पढ़ाया आपकी ही English grammar से ठीक है? यह आपकी English grammar की book है सभी बच्चे books purchase करें और मैंने आपको पढ़ा दिया है chapter first chapter first अपना complete हो चुका है exercise दी हुई है जैसे मैंने कर आपको समझाया था ना question भी दिये थे मैंने आपको कैसे दिये थे? कि कुछ जंबर बढ़ थे यानि कि अपनी जगह पर लिखे हुए नहीं थे उन्हें हमें सखी जगह पर लेगर के आना था और sentence बनाना था ऐसे ही बढ़ाय की थी ना तो इसके साथ ही अपना जो sentence को chapter है बढ़ा वो complete हो गया है ठीके? अभी आप सभी बच्चे जब book purchase करने हैं तो यहाँ पर page number 6 पर एक ऐसी ही exercise दी हुई है यह exercise आप लोगों को solve करनी है ठीके? यह exercise आपको solve करनी है ठीके? तो मैं आपको actually क्या है कि आज मैं आपको EBS बढ़ाने वाली हूँ मैं आज आपको EBS बढ़ाने वाली हूँ यह आपकी EBS की book है यह बढ़ाँगी इससे पहले मैं आपको जो sentence का chapter हमने पढ़ा है उससे related मैं आपको कुछ sentence दे रही हूँ जो आज आपको home work में क्या करना है? write करनी है, solve करनी है ऐसी की exercise जो मैंने आपको कल दीजी ठीके? तो आप बच्चे exercise जो है write करनी है हाँ आपको अपने topic है sentence sentence ठीक है? और sentence में आप exercise नोट कर लीजी जो आपको home work में solve करनी है रहें चक्ति में आपके रीराची रीराची के राचाशीट में रीराची र Season 11 फॉलोवमग इन आपको है राचुछ पूलोवद्रिघा रीरुछ चाहरें आपको फूलोछा 7 of words to make a meaningful sentence. यानि कि नीचे में कुछ words दूँगी, words के प्रुप दूँगी, आपको उनको rearrange करके एक meaningful sentence बना ले रहा है. तो फर्स लिखेंगे, is, city, big, a, kanpur. इसे हमें सही बनाना है, एक sentence में बना के दिखाओं, जैसे, is, city, big, a, kanpur. तो इसका proper sentence कैसे बनेगा, kanpur is a big city, ऐसे हमें इसका सही sentence बनाना है, ठीक है, एस मैंने solve कर दिया है, बाती ही आप solve करना, wind, strong, आर, blowing, पोस, थार्ण अगे राइट करो, आर, naughty, she, girl, is, phone number number number, old, was, man, the, फाइफ नंबर नोट करो हैर कार दे अब फाइफ होगे ना अच्छा फाइफ नोगे क्योंकि वन मैंने नहीं सोर कर दिया था तो उसे एक और इसलो आप शिम्ला देन कूलर इस काश्मीर यह दो पैटा यह मैंने कुछ सेंटेंस राइट कर दिये है वन सेंटेंस मैंने सॉल्ट कर दिखा दिया है ऐसे आपको सॉल्ट करने है ठीके यह स्ट्रॉंग एफ्टाग्स विस्ट्रॉंग अब्लॉइंग वोस अथ नॉटी अथ नॉटी शी गर्ट इस अब्लॉज मैंन दॉफ है कार दे अब शिम्ला देन पूलर इस काश्मीर हमें इन ग्रुप्स ओफ वर्ड को क्या करना है री अरीज करके सही सेंटेंस बनाने है ठीक है यह एसे साइस नॉट करनी जीए यह आज का आज का आज का इंग्लिश हमबल है हमबल है इंग्लिश का ठीक है यह नॉट कर लीजिए फिर मैं आज को पढ़ाने पाली हूँ आज का इंग्यस का फर्स्ट चैप्टर ठीक है बिटा फटा फट से नॉट करेंगे सभी बच्चे वेरी गोट फटा फट से सभी बच्चे नॉट कर लीजिए वेरी नॉट इड़ीड क्या आपने नॉट कर लिया है बच्चो मुझे बताएंगे अमन नॉट कर रहा है अभी कोई बात लिया नॉट करो शाबाश वेरी गोट फटा फट से नॉट कर लेंगे सभी बच्चे अच्छे अच्छी राइटिंग में कर्सिव राइटिंग का यूज करते हुए गगन ने कर लिया नॉट वेरी गोट बिटा मनीशा प्रतिग्या ने भी कर लिया है वेरी गोट बिट्टू कर रहा है तरुन अभी नॉट इड लोकेश वेरी गोट लोकेश ने निख लिया है यस मोरे ने भी कर लिया है शाबाश फटावर से नॉट कर लेंगे मेरे साभी ज़े जो समझ नहीं आया है मनीशा ने भी कर लिया है वेरी गोट बिटा फटावर से नॉट कर लो फटावर से नॉट करेंगे सबी बच्चे रितेश ने भी कर लिया है मनीशा ने कर लिया है वेरी गोट गगण I couldn't understand second sentence सेकिंड पर समझे नहीं है विटा देखो सेकिंड में मैंने जाली पार रहे है विड स्ट्रॉम आव ब्लॉइंग वोज विड होती है हवा स्ट्रॉम तेजी से अव एक ब्लॉइंग ब्लॉइंग मतलब जो हवा चलती है लोके शोके विटा वोज थी यानि इक हवा जोरों से चल रही थी ठीके गगण आया समझ में विटा पढ़ा पसने से भी बचे नौन कर लो क्रेश हो गया विटा पैरी गूड क्रिशने भी नौन कर लिया है बरी गूड शबश चलिए अब आपको पढ़ा दूँ EBS हो गया से भी बचो का नौन चलो अब मैं आपको पढ़ा दें हूँ आपका EBS का फर्स्ट चैप्र देखो मैटा जैसे की देखो बन चैप्र अपन कंप्लीट करेंगे इंग्लिश का और बन चैप्र कंप्लीट करेंगे EBS का ठीके दोनों प्लासेज चलेंगी साथ में ठीके और यह है आपकी EBS की बूख देखो हाँ रिदेश के पास में बूख है और कोई बच्चे जिनके पास बूख है रिदेश के पास में बुख है और तनिका के पास में भी बुख है और किसके पास बुख है सचिन के पास बुख है जिनके पास है वो उपन कर लो और जिनके पास में नहीं है वो मेरे बात को अच्छी तरह से सुनेंगे और जल से जालना आप सभी बच्चे बुक्स भी पच्चेस करें ताकि आप भी अपनी बुक्स से पढ़ पाओ ठीके? चलो अपना फस्त चेप कर रहे हैं इरेस कर दो बच्चो इसको में इरेस कर दो क्योंकि आप अपना इरेस चल रहा है तुम्हें यहाँ पे इरेस मेंशन कर देते हैं इवी एस एनवाइनमेंटल स्टडी और टॉपिक है अपना अंडर्स्टेंड अंडर्स्टेंड आपर रिलेशन्स अंडर्स्टेंड आपर रिलेशन्स रिलेशन्स तो आप सभी बच्चे जानती हुँ हो रिलेशन्स का मतलब क्या होता है संबंग जो हमारे रिष्टेदार होती है जो हमारे रिष्टे होती है ठीक है ना और understanding होता है समझ understanding मतलब क्या होता है समझ होता है यानि की रिष्टों की समझ रिष्टों की समझ EBS का तहला चैटर है रिष्टों की समझ understanding our relations understanding our relations understanding our relations ठीक है रिष्टों अमने एक करें हुँ ये ताखी जरूरत पढ़ने पर हम बोड़ का यूज कर पाई देखे मैं याँ में बता रिष्टी मूँ understanding understanding मतलब क्या होता है समझ समझ और relation क्या होता है relation relation मतलब होता है संबंद या हम इसको कह सकती है रिष्टे रिष्टों की समझ या जो हमारे समझ है इक दूसरे से उसकी समझ का होना ठीक है चलिए चेपर स्टार्ट करती है यहाँ पर संजना और सल्मा की कहानी है ठीक है बच्चों तो देखो संजना और सल्मा study in same class and same school संजना और सल्मा एक ही class में पढ़ती है और एक ही school में पढ़ती है जैसे कि आप एक ही class में पढ़ते हो और एक ही school में पढ़ते हो ठीक है वन डेड संजना वोस्ट वेरी अपसेट एक दिन संजना बहुत ही जादा अपसेट अपसेट Upset होता है परेशान होना एक दिन संजना बहुत ही परेशान ही क्यों थी वो upset केडा सल्मा आस्कड़हर अब सल्मा संजना की दोस्त है इसलिए सल्मा ने संजना से पुच्छा कि Why are you so sad today कि आज तो इतनी ज्यादा sad यानि हुदास क्यों हो संजना रिप्लाइब होता है उतर देना रिप्लाइब र-e-p-l-y रिप्लाइब होता है उतर देना तो संजना ने उतर दिया क्या उतर दिया My mother is not well मेरी ममा की दब्याट थीग नहीं है सलमा सैड डोंट वरी संजिना डोंट वरी डोंट वरी का मत्रत चा होता है डोंट वरी डी ओ एंटी डोंट डोंट वर्ट वर्ट वरी डोंट वरी यानि कि चिंता मत करो चिंता मत करो चिंता मत करो अब दोसरों को बोलते हैं अगर कोई परेशान होता है तो दोंट परी तो संजना ने में का संजना ने जब बताया कि मेरी ममा बिमार है तो सल्मा ने कहा कि दोंट परी संजना तो परेशान मत हो we will discuss it in the lunch time कि जब lunch time होगा तो हम इस बारे में बात करेंगे पहले मेरी बात सुनलो बच्चों बच्चों, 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 बच्चों dear students अभी मैं पढ़ा रही हूँ सब बच्चे मेरी बाती धांसे हो मैं आपको बोलूँगी कि बिटा आप नोट कर लो तब आप नोट कर लो मने बीडियो आप नोट करो अंजली बीडियो आप करो शाबास, बीडियो आप करो सभी बच्चे हाँ, शाबास थीके, तो संजदार सल्मा में डिसकरशन हो धा है कि अभी दंश टाईम में हम मिलकर बैठ करके बात करेंगे कि क्या परिश्मानी है ठीक है आंटी विल बी ओके सून सून मतलब हो जा है जल्दी ही सून मतलब की शीखर को गोजे में इसको या जल्दी ही कि जो आंटी है वो जल्दी ही क्या हो जाएंगी शी विल बी ओके वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगी ठीक है अब होता है lunch time lunch time हो गया है सल्मा और संजना दोरो साथ बैठ करके lunch करती है वो बाते करती है सल्मा कहती है just संजना tell me what happened to your mother तुम्हारी मां को क्या हुआ तुम्हारी मां को क्या हुआ है तो संजना कहती है my mother is suffering from fever from yesterday मेरी ममा को कल से fever हो रखा है पायल मनीशा बेटा वीडियो ओन करो मेरी ममा को कल से fever हो रखा है सल्मा has you concerned the doctor क्या तुम डॉक्तर के पास गए है जब कोई बिमार हो जाता है तो यही पूछते ना कि डॉक्तर के पास गए कि नहीं कि तुमने डॉक्तर से कंसर्ट किया भी नहीं तो संजना कहती है यस डॉक्तर गेव मेडिसिन्स कि हाँ हम डॉक्तर के पास गए थे और डॉक्तर ने क्या दी है मेडिसिन दी है अवे फॉक्तर गेव ये हमिर पास गेवकी नहीं सब्सक्राक्रण में हम गेडिसिए और में गेडिसे बितंडWowक्तर के दएम आग्यों ग्रॉक्तर गेशंतों धता क्यूट्व ये technरें आपस गए कि तो मां अरी का भी ना रखना है आप सब मां कहती है then why are you worried अरे जब दादी है आंटी है घर में खयाल रखने वाली तो तुम इतनी परिशान के ओं हो भई there are a lot of members in your family अरे तुमारी family में तो बहुत सारे लोग है है ना तुमारी दादी भी है चाची भी है इतने सारे लोग घर में है तो ममा को खयाल को अरांग से रख सकते है तो तुम्हें किस बात के चिंता है अब संजना ख्याती है Yes, we are living joint family हाँ, हम कैसे family में रहते हैं joint family में रहते हैं joint family कौन सी होती है बच्चों जिसमें हमारे पापा, ममा और हमारे अलावा और जैसे दादा जी, रादी जी, चाचा जी, चाची जी, ताओ जी, उनके बच्चे सभी लोग साथ में होती है वो joint family होती है तो संजना बताती है कि हमारी तो family कैसी family है joint family है grandfather, grandmother, uncles, aunties and their kids we live together हम तो दादा जी, दादी जी, चाचा, चाची, ताओ जी, ताओ जी, उनके बच्चे हम सभ लोग मिलकर के साथ में रहते है आप बच्चों आप मुझे बताओ आप joint family में रहते हो या फिर आप जो है single family में रहते हो nuclear family में रहते हो जिसे nuclear family बोलते हैं ना नुकलियर फैमिली में रहते हैं आप नुकलियर फैमिली होती है जिसमें ममा पापा और उनके बच्चे रहते हैं तो आप बताओ, आप nuclear family में रहते हो या joint family में रहते हो लिखके बताओ खुड़ा-फट से answer दो, आप कैसे family में रहते हो nuclear family दो दरेगी families होती है देखो बेटा family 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 जो होती है, दो दरेगी होती है फर्स्ट होती है nuclear nuclear family और सेकेंड होती है joint family रिष्टों की समझ है आपका चेप्टर यानि की आपको समझा रहा है की कैसे परिवार होते हैं और कैसे हमारे विष्टे होती है joint family और nuclear family दो दरेगी families होती है ठीके अब जो nuclear family होती है इसमें कौन होता है इसमें होते है father mother और इनके son और daughter ये होते हैं चीके लेकिन जो joint family होती है इसमें कौन होते हैं सबसे पहले head ओधा family grandfather grandmother grandmother होगी uncles होगे uncles मतलब की चाचा भी हो सकते हैं ताउदी हो सकते हैं aunties होगी ठीके और kids होगे आप kids में आप यहां पर आपके mom dad तुम्हें बूली होई है ना mother father गयाएंगे ना आपके mama भाब भी आएंगे देखो grandmother होगी grandfather होगी uncle होगी auntie होगी सभी क्या बच्चे होगे mother father और आप लोग सभी है ना आप सभी होगे ठीके ठीके तो joint family nuclear family ठीके दो तरह की families होती है तो संजना कैसी family में रहती है संजना joint family में रहती है यह संजना की family है जबकि दूसरी friend है सल्मा सल्मा कैसी family में रहती है nuclear family में रहती है और संजना कैसी family में रहती है joint family में रहती है ठीके अब सल्मा कहती है You should not worry तुम्हें चिंता नहीं करनी चाहिए All your family members are taking care of your mother properly तुम्हारी family के सब लोग मिलकर तुम्हारी मम्मी का पूरा पूरा ख्याल रखेगे वह इतने सारे members हैं तो सारे जने मिलकर के तुम्हारी मां का खुब अच्छा ख्याल रखेगे You will see, तुम्हारी ममा दो या तीन दिन में ही बहुत अच्छी हो जाएंगी I have only my father, mother and younger sister at my home अब सल्मा कहती है कि मेरी family में तो सिर्फ मेरे पापा है, ममा है और मेरी छोटी बहन है छोटी बहन है भाई तो है भी नहीं तो छोटा सा परिवार है यानि कि nuclear family है हमारी तो ठीक है अब इसके बार में दी हुई है एक table बच्चो ये table ठीक है ये table में अभी आपको बताऊंगी एक बार फटा फट से ये कुछ मैंने यहां पर words लिखे है और इन्हें mean मैंने यहां पर लिखे है ये word है और ये mean मैंने यहां पर write किये हैं ये आप note कर लिजिए और साथ में family जो होती है इसको भी आपर note कर लिजिए nuclear family और joint family आप इसे note कर लिजिए ठीक है फटा फट से अच्छी अच्छी writing में आप इसे पर note कर लो फिर मैं आपको table समझाओंगी जो table दी हुई है very good आप note कर लिए understanding मीन समझ relation मीन समबन यारिष्टे upset मीन परेशान हो जाना reply मीन उत्तर देना don't worry मीन चिंता मत करो soon मतलब शिग्र ही जल्दी ही कनिका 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 को वासी आ रही है नीद आ रही है क्या हां मैं वीडियो इस नॉट कमिई वीडियो नहीं आ रही है अभी चेक कर लेते हैं सबके पास नहीं आ रही है क्या वीडियो तो आ रही है मैं नेट वर्क नहीं है नेट वर्क नहीं है आपका नेट वर्क नहीं है मेरा तो है देखो आप अपने चेक करोई पर रिदेश, अंजली, शुशान, तरुन, खुश्बू, मैटा आ रही है की वीडियो नहीं आ रहे है सचिन, नितिन, बिट्टू, तनू, यश, पायल, वरुन, मैटा वीडियो आ रहे है आपके पास येस, आ रहे है, बिटा कुछ एक बच्चे है ना कई बार जैसे होता है कि आपके पी येस भी स्वड़ा नेट वर्क इशू होता है, हाँ, आ रहे है, ठीक है, ठीक है, तो आपके जो नेट वर्क इशू है ना, उसकी बज़से कई बार वीडियो नहीं दिखाई देता है, कोई बात ही है, हो जाएगा ठीक, एक बार जगय को चेंज करके देखा करो, दूसरी जगय पर जाके बैठो, फिर देखो, है ना, हाँ, धर में जहाँ, जिस फोने में बढ़िया नैट बर काता है, मां पर बैठो क्लास लिया करो, शाबाज, नोट हो गया अच्छो, नोट कर मैं हर जाओ, साइज लो जाओ, ठीक है, कोई बात निया, आआम से नोट करो, जगया आराम से नोट कर रहा है, अब आराय है जगया वीडियो आरा हो बाचें, आयाम से नोट करूआ वेरी गुट शाबाज बहुत अच्छे बच्चे हैं बहुत अच्छे कॉपरेशन के साथ में बढ़ाई कर रहे हैं वेरी गुट वेरी गुट नोट कर लो पेटा फटा पटसे डन ओके यस ने कर लिया है वरून ने कर लिया है शाबाज शाबाज मैं होमबर्ब समझा दू बेटा क्योंकि फिर टाइम खत्म हो जाएगा अपनी क्लास फिलिश हो जाएगी मैं होमबर्ब समझा देती हूँ आपको कि होमबर्ब में क्या करना आज आज आपको इंग्येस के होमबर्ब में इंग्लिश का होमबर्ब तो हो गया है आप इंग्येस के होमबर्ब की बात कर रहे हैं यहाँ पर रोंट कर रहे हैं दिखाई दे रहे आपको, यानोट कर दूँ, यस दिखाई दे रहे हैं आपे, वरुन दिखाई दे रहे हैं आपे, लिख दूँ, ठीक है, हॉमबर्ग में करना में आपको, हॉमबर्ग में करेंगे, सभी बच्चे, अपने दादर दादेजी से ले करके, और अब तक की, आपके जितने भी फैमिली मेंबर्ग से हैं, उनके सभी के पासपोर्ट साइज फोटो कलेक्ट करने हैं, फेर नोट दू का वर्ग बता रहे हूं, आपको फैमिली फोटो हैं, फैमिली फोटोस विट नीम, पेस्ट इन नौर्ट बुक, नौर्ट बुक में दाड़ा दादी जी से ले करके, जितने भी आपकी फैमिली मेंबर्ग हैं, सबी के फोटो कलेक्ट करो, नौर्ट बुक में पेस्ट करो, उनका नीम लिखो, और आपको साथ में ये भी लिखना है, कि ये आपके दादा जी हैं, दाजी जी हैं, एक मैं बना के बताती हूं, जैसे की ये फोटो है, ये फोटो के लिख करी, फिर आपको यहाँ पर उनका नीम राइट करना है जैसे लिख दिया मैंने Mr. Mohan Lal Mr. Mohan Lal और फिर क्या करना है यहाँ पर कोन में आपकी दादा जी है तो क्या लिखेंगे Grandfather समझे बच्चों ऐसे करना है आपको ठीके बहुत सुन्दर राइटिंग भी उनके नीम और उनका घर में कौन से स्टेज पर वो आते हैं उनका जोना स्टेज राइट करना है ठीके होंपक समझ गए सबी बच्चे ठीके सो आज के लिए इतना ही जो मैंने पढ़ाया है उसको लिखे लर्ण करें जो होंपक बताया है वो होंपक संप्लीट करें क्यों और बच्चे ना स्टेज प्लाइब्स प्लाइब्स झाल झाल